हेलो एवरीवन, welcome है आप सभी का आपके अपने ही चैनल Taru Vatika में। दोस्तों, कल मुझे amritudhyan जाने का मौका मिला और ये amritudhyan अभी नाम दिया गया है, पहले इसको mugal garden नाम से जाना जाता था। और यहाँ पर हमने क्या-क्या देखा वो मैं आपको दिखाऊंगी इस वीडियो में, और इसलिए वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। जो गार्डन लवर हैं वो कहीं भी ग्रीनरी मिल जाती है तो वहाँ पर जाने का कोई मौका नहीं छोड़ते। तो आप भी मेरे साथ बने रहिएगा वीडियो के एंड तक। यहाँ पर हमने different type of roses, tulip garden और हर्बल गार्डन, काफ़ी वैरायटी ऑफ प्लांट्स हमने देखे हैं। तो आप भी इंजॉय कीजिएगा वीडियो का और बने रहिएगा एंड तक। तो आ, ये आ, कल का टाइम मेरा फ्री था तो हमने इस टाइम को यूटिलाइज किया और चल पड़े amritudhyan की तरफ। दो सिक्योरिटी गेट को क्रॉस करने के बाद हम पहुँचे थे गार्डन में और वहाँ पर बहुत इतनी पब्लिक होने के बाद भी वेल मेंटेन्ड गार्डन था, क्योंकि खाने पीने के पैकेट लेकर जाने की मनाही थी। लेकिन जब आप एग्जिट करते हैं तो बाहर काफ़ी सारे खोमचे वाले बैठे होते हैं, वहाँ पर आप खाने पीने की चीज़ें ले सकते हैं। और छोटे बच्चों के लिए दूध और पानी की बोतल ले लेके जाने का फ्री था, ले जा सकते हैं। तो सबसे पहले इसमें हर्बल गार्डन आता है। सबसे पहले हर्बल गार्डन में काफ़ी सारे प्लांट्स थे, जैसे एलोवेरा है, आइस प्लांट है और सब मतलब हर टाइप के हर्बल प्लांट्स थे जो हम गार्डनर सिंपल प्लांट्स के रूप में अपने गार्डन में लगाते हैं। और इसकी थोड़ी सी ही वीडियो बना पाई थी। और अगला गार्डन था हमारा बोनसाई गार्डन, जिसमें बहुत ही वैरायटी ऑफ फाइकस आपको देखने को मिल रहे हैं। कई फाई बोनसाई तो इसमें ग्यारह ग्यारह साल पुराने थे। ये पिलखन की वैरायटी है फाइकस की और सभी के आगे नेम टैग लगाए हुए थे। तो आराम से जो जिन लोगों को इतना मतलब गार्डन के बारे में, प्लांट्स के बारे में इतना नॉलेज नहीं है, वो भी आराम से पढ़कर देख सकते हैं। ग्यारह ग्यारह साल पुराने फाइकस बोनसाई के बोनसाई यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। बहुत ही मतलब।
लोग पिक भी खिंचवा रहे थे अपनी। और ये देखिए, ये जेड प्लांट का बोनसाई है, इससे आपको बोनसाई बनाने का आइडिया मिल सकता है। और ये देखिए, पीपल का बोनसाई था, जेड प्लांट का बोनसाई था, फाइकस की काफ़ी वैरायटी थी। और ये बोनसाई गार्डन काफ़ी बड़ा था। हर्बल गार्डन इतना बड़ा नहीं था क्योंकि कई प्लांट्स वहाँ पर सूखे हुए थे। और मेनली वहाँ पर आइस प्लांट और एलोवेरा का और मतलब थे, ठीक वैरायटी थी वहाँ पर भी। फाइकस की बहुत ज़्यादा वैरायटी है, इतनी मैंने आज तक नहीं देखी थी यहाँ पर जो देखी हैं। लोग पिक खिंचवाने में लगे हुए थे। हम सब मतलब पिलखन वाले तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा मतलब थे प्लांट्स पिलखन वैरायटी के। और एक बात मैंने यहाँ पर ये भी देखी कि जो नारंगी का पेड़ था वो ज़मीन पे लगे हुए थे और लदे हुए थे नारंगी से, बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहे थे, बहुत ही औसम मतलब व्यू था उनका। श्रब के श्रब के टाइप में रखे हुए थे, ज़मीन में लगे हुए, बहुत ही अच्छे लग रहे थे, ऑरेंज और ग्रीन कॉम्बिनेशन में। हालांकि हम लोग अपने शौक़ को पूरा करने के लिए प्लांट्स लगा लेते हैं गमलों में, बट ज़मीन में जो प्लांट्स लगते हैं उनकी तो बात ही अलग होती है। इतने बड़े-बड़े नारंगी के पेड़ मैंने कभी नहीं देखे थे जितने मैंने यहाँ पर देखे हैं, और काफ़ी सारे एक ही रो में काफ़ी सारे प्लांट्स लगे हुए थे। बहुत अच्छा, देख के बहुत अच्छा लगता है। इस तरह से बीच-बीच में बैठ भी सकते हैं, अगर आप थक जाते हैं तो रेस्ट भी कर सकते हैं, जैसे छोटे बच्चे हैं तो आराम से बैठ भी सकते हैं, बट ज़्यादा देर नहीं बैठने देते, सिक्योरिटी गार्ड जो होते हैं वो विसल बजा देते हैं। ये देखिए, और भी आगे गार्डन देखने के लिए बने रहिएगा वीडियो के एंड तक।
एक ये वाला फाइकस इसमें ग्यारह साल पुराना था, जिसमें लिखा हुआ था इलेवन इयर्स ओल्ड। और आपको पता ही है जो गार्डनर हैं, जितने ज़्यादा पुराने प्लांट होते हैं, चाहे बोनसाई है या फिर प्लांट हैं, वो काफ़ी कॉस्टली मिलते हैं पुराने प्लांट, क्योंकि उसमें एक गार्डनर की या कोई भी माली है या नर्सरी वाला है, उसमें उसकी मेहनत लगी होती है, लेबर लगी होती है, कितने सालों से वो उसके लिए मेहनत करता है, उसके सर्वाइवल के लिए। और नेक्स्ट हमारा है रोज़ गार्डन। रोज़ गार्डन में आप देख सकते हैं, ऐसे इन्होंने ना प्लांट्स की पहचान के लिए नेम टैग लगा रखे थे, जो अभी मैंने आपको ये तख्ती दिखाई है ना, वो यहाँ पर ऐसे लिखे हुए थे जो भी गार्डन था। और ये ट्यूलिप गार्डन है। ट्यूलिप गार्डन में भी काफ़ी सारे कलर्स थे, बहुत अच्छे लग रहे थे ट्यूलिप के फ्लावर। क्लोज में भी मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए डिफरेंट कलर्स थे तो बहुत प्यारे लग रहे थे। मजेंडा, ऑफ वाइट, येलो, काफ़ी सारी वैरायटी थी। डबल शेडेड भी थे, सिंगल शेडेड भी थे। ये देखिए, ये डबल शेडेड है, बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लावर। और ये नारंगी के पेड़ जिसकी मैं आपसे स्टार्टिंग में बात कर रही थी। इस तरह से भी अगर हमारे पास गार्डन है, ज़मीन है, तो हम इस तरह से मेंटेन कर सकते हैं। बीच बीच में बड़ी सारी बास्केट रखकर मिट्टी की, शैलो डीप पोट रख कर उसमें प्लांट्स लगा सकते हैं। साल्विया के प्लांट लगे थे, मैरीगोल्ड के प्लांट लगे हुए थे फाउंटेन के आसपास। बहुत ही अच्छे तरीके से डेकोरेट किया हुआ गार्डन है। अगर आपको कभी मौका मिले तो आप इस मौके को कभी मत छोड़ना, बहुत अच्छा लगेगा आपको यहाँ पर घूमकर।
और मैं गार्डन को मैनेज करना है कि आइडिया भी आपको मिलेंगे कैसे हम प्लांट्स को मैनेज कर सकते हैं। फ्रंट रो पे कौन से प्लांट आने चाहिए और सेकंड रो पे कौन से, ये सब आइडिया आप यहाँ से ले सकते हैं, कलर वाइज और साइज के अकॉर्डिंग भी। जो भी स्पॉट के लिए इन्होंने लकड़ी लगाई हुई थी उसको भी ग्रीन कलर से पेंट किया हुआ था ताकि वो हाईलाइट ना हो ज़्यादा। वेल मेंटेन्ड ग्रास, जगह जगह फाउंटेन और लोग आराम से विचरण करते हुए amrit Udhyan में। बहुत अच्छी शेप दी गई थी ट्रीज को। और रास्ते में एक रंगोली और बना रहे थे फ्लावर से, जो वहाँ के माली हैं, एक्सपर्ट हैं। ये देखिए एक रंगोली और बना रहे थे क्योंकि यहाँ पर जिस दिन हमने विजिट किया वहाँ पर आ, उद्यान महोत्सव था, कुछ ऐसे करके था। तो यहाँ पर म्यूजिकल फाउंटेन चल रहे थे क्योंकि अब आ, उसको मैंने म्यूट किया हुआ है आवाज़ को, ओरिजिनल जो आवाज़ थी, म्यूजिक चल रहा था तो कॉपीराइट के डर से हर कोई रिस्क नहीं लेना चाहता है इस तरीके से, तो वो मैंने म्यूट किया हुआ था। और ये देखिए ये येलो ट्यूलिप बहुत ही ब्यूटीफुल। पता नहीं यहाँ के माली क्या खाद डालते हैं प्लांट्स को, इतने बड़े बड़े डहेलिया, इतने बड़े बड़ी रोज और काफ़ी इतने बहुत बड़े बड़े मैरीगोल्ड, और मैरीगोल्ड की भी वैरायटी बहुत ज़्यादा थी। छोटे साइज के भी थे, बड़े साइज के भी थे और डिफरेंट टाइप्स के थे। केल की वैरायटी थी यहाँ पर काफ़ी सारी, आपको मैं दिखाऊंगी आगे। बड़ी बड़ी बास्केट में केल लगा रखे थे, हैंग किए हुए थे।
और विंटर्स में तो ये क्या है, फरवरी में खुलता है गार्डन और उस टाइम इतनी ठंड भी नहीं होती, दिन में आप आराम से घूम सकते हैं क्योंकि अच्छी। और ये जगह जगह लैंडस्केपिंग भी इन्होंने की गई, की हुई थी। कैक्टस, पुराने पुराने कैक्टस और स्टोन लगाकर, पत्थर लगाकर, कलर, कलर्ड पत्थर लगाकर। बहुत साल पहले मैंने विजिट किया था जब इसमें रोज़ गार्डन ही होता था और रोजेज की वैरायटी होती थी। अब इसमें मिक्स गार्डन बना दिए गए हैं, हर्बल गार्डन, बोनसाई गार्डन, ये सब यहाँ पर बना दिए गए हैं। बस इसमें ये है, अगर चलने का ही काम है, अगर आप थक जाते हैं तो थोड़ा रेस्ट कर सकते हैं। कई जगह बनाई हुई है, लेकिन कई जगह बिल्कुल ज़्यादा मतलब बैठने बैठने नहीं देते हैं, क्योंकि उनकी भी अपनी मजबूरी है। जो सिक्योरिटी गार्ड हैं उनकी ड्यूटी है, उनकी ड्यूटी हमें करने देनी चाहिए ईमानदारी से। और जो फ्लावर्स होते हैं वो देखने के होते हैं, देखकर एंजॉय करने के होते हैं, ना कि उनको तोड़ा जाए, टच किया जाए। और ये इस साइड सारी रोज, ये रोज गार्डन था पूरा यहाँ पर, राइट साइड भी और लेफ़्ट साइड भी काफ़ी सारी वैरायटी थी यहाँ पर। पूरा दीवार तक आपको रोज गार्डन मिलेगा। और मुझे देखकर बड़ी खुशी हुई कि गार्डन लवर्स यहाँ पर बहुत हैं
फिर आ जाते हैं लोगों के बीच में।
इंडिया में, बट अपने हाथ से मेंटेन करना वो हर किसी के बस का नहीं है। मतलब प्लांट्स को लगाना, उनकी सेवा करना, उनको सरवाइव करवाना, ये हर किसी के बस में नहीं है। बहुत से लोगों की ऐसी परसेंटेज है जो गार्डन लवर तो हैं, लेकिन उनको बना बनाया गार्डन हो तो उनको देखना अच्छा लगता है। अपने आप से डेवलप करना ये सब उनके बस का नहीं है। यहाँ पर मैं दिखाऊंगी आपको डिफरेंट, ये देखिए वर्टिकल गार्डन, इसमें मिक्स फ्लावर लगाए हुए हैं, बहुत अच्छा लग रहा था। ये भी एक अलग आइडिया है। अगर आपके पास बड़ा सारा टेरिस है या ज़मीन है तो आप ऐसे एक तरफ वर्टिकल गार्डन, एक तरफ की साइड वर्टिकल गार्डन के लिए यूज कर सकते हैं इस तरह से।
मिक्स फ्लावर है इसमें सारे।
इतना बड़ा नहीं, छोटा यूज, छोटा भी बना सकते हैं अपने गार्डन के अकॉर्डिंग। और ये केल की वैरायटी थी यहाँ पर, बड़े बड़े बास्केट यहाँ पर लगाई हुई थी।
और जब किसी प्लांट को अच्छा स्पेस मिल जाता है तो वो काफ़ी फलता फूलता है। ये देखिए साल्विया का है, लेकिन इसको इतनी चौड़ी बास्केट में लगाया हुआ है और गमले का प्लांट है ये। अभी विंटर में खुलता है तो आपको विंटर की वैरायटी ही देखने को मिलती है ज़्यादा। पूरी बास्केट एक ही टाइप के प्लांट से भरी हुई थी। मंकी फेस, साल्विया, केल, मैरीगोल्ड, फ्लेम वाइन और बहुत सारे बहुत सारे। ये सब तो फ्लेम वाइन को छोड़कर ये सब प्लांट बास्केट में लगाए हुए थे। फ्लेम वाइन भी बहुत अच्छा फैला हुआ था यहाँ पर, आपको मैं दिखाऊंगी लास्ट में। बहुत ही। और ये एग्जिट का रास्ता है, बस ये देखिए कोने में उस पूरी एक साइड की जो वॉल है उसमें फ्लेम वाइन ही लगाई हुई है। वीकेंड था इसलिए काफ़ी रश था वहाँ पर। ये देखिए फ्लेम वाइन पास से आपको दिखाती हूँ। तो कभी भी आप अगर प्रोग्राम बनाइएगा तो वीकेंड को छोड़कर बना सकते हैं। ये एक पूरी वॉल डहेलिया की थी जिसको मैंने शूट किया है। तो I hope आपको ये गार्डन अच्छा लगा होगा, amrit Udhyan, और आप भी अभी विजिट कर सकते हैं, अभी काफ़ी दिन हैं। इसी के साथ ही वीडियो का एंड करते हैं, फिर मिलते हैं नए अपडेट में। बाय।